आस्था और परेवरंड संड्रक्षन का अनूठा संगब फुटाला तलाब में किया गया विसर जब कई वर्षों से हो रही है फिटकरी गनेश की स्थापना तलाब की गंदगी को समाप्त करने के लिए पहल नमस्कार में रश्यपाली और आप देख रहे हैं शंगनात आज हमाएं है पुटाला आप देख सकते हैं फिटकरी के गंदगी इहाँ पर सापिट किया गया है और स्थापिट करने का वज़र यहां है देश भर में गनेश उत्सव बड़ी धूमधाम से बनाये गया है दस दिनों तक भक्तों ने बपा की बड़ी श्रद्ध और वनुकामना से पूजा की गनेश उत्सव केवल धार्मिक नहीं बल्कि समाज को एक जूट करने वाला परवभी है दस दिनों के हर्शुलास के बाद आज विसर्जन का दिन है बपा की विदाई हमेशा भावुक कर देती है लेकिन अगले साल फिर उनके स्वागत की खुशी रहती है अगर आप उसका विसर्जन करेंगे तो तालाब की शुद्धता वही कायम रहेंगे हाला कि उसके pH value या chemical नहीं होने से वो तालाब और शुद्ध होगा क्योंकि हम जब ग्रामी शित्र में आप जाएंगे तो फिटकर का इस्तमाल महा का पानी साब करने के लिए होता है प्रशाशन के आगरा के बावजू बड़ी संख्या में भक्त गनेश प्रतिमाओ का विसर्जन तालाबों में ही करते हैं जल प्रदूशन बढ़ता है इसे ध्यान में रखते हुए पिछले कईश सालों से फुटाला स्थित पर्यावरन रक्षक संकट मोचक फिटकरी गनेश मंडल द्वारा फिटकरी गनपती की संकल्पना को आगे बढ़ाया जा रहा है तलाब के शुदिकरन के उदेश इसे फिटकरी के गनपती की स्थापना की जाती है इस परंपरा की शुरुवात दो हजार में हुई थी यह जानकारी गनेश मंडल के संस्थापक सचीब अनील अवस्ती ने दी उन्होंने अन्य तालाबों पर भी इस तरह के अभियान चलान मिले और यहां के पानी की बद्बू आती है पानी के अंदर में तो वो बद्बू आने के करण भी एता है कि पानी के अंदर में जो कच्रा रहता है जो सर जाता है तो उसमें बद्बू आती है इसलिए पानी का सफाई भी पानी भी साफ हो जाने को होना तो उस दृष्टी स शंकनाद न्यूस के लिए नाकपूर से रक्षमी पाली के रिपोर्ट